Maruti Suzuki ने रिसेंटली s presso को सीएनजी वेरिएंट में लॉन्च कर दिया है। इससे पहले भी मारुति ने s presso को सीएनजी में 2020 में लॉन्च किया था, पर कुछ समय बाद मारुति ने उसको डिसकंटिन्यू कर दिया था और अब उसके बाद फिर से एक बार मारुति ने s presso को सीएनजी में लॉन्च कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एकदम डिटेल में बताने वाला हूँ s presso CNG वेरिएंट के बारे में, क्या रहेगी इसकी प्राइस, कौन से वेरिएंट्स में अवेलेबल होगी, कितना माइलेज होगा, कितना पावर आउटपुट मिलेगा, ये सब कुछ डिटेल्स में आपको आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक करिए ऐसी ही आने वाली वीडियोस देखने के लिए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं s presso CNG के लुक से। तो एक्सटीरियर में चाहे फ्रंट साइड हो या फिर रियर साइड हो या फिर साइड लुक हो, यहाँ पर हमें कोई भी दूसरा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। सब कुछ हमें रेगुलर पेट्रोल वाली s presso जैसे ही देखने को मिलता है, बस इसकी टेल गेट पे एस सी एन जी की बैजिंग देखने को मिल जाती है। उसके अलावा अगर बात करेंगे इंटीरियर की, तो इंटीरियर में भी कोई भी चेंज नहीं है। रेगुलर पेट्रोल वाली s presso में जो इंटीरियर हमें मिलता है वही सेम इंटीरियर हमें इसके सीएनजी वाले वेरिएंट में भी मिलेगा। तो अब बात करते हैं s presso CNG में मिलने वाले इंजन ऑप्शन के बारे में। तो जैसे कि रिसेंटली अपडेटेड s presso में 1 लीटर का K10C engine देखने को मिला था, वही सेम इंजन हमें s presso के इस सीएनजी वाले वेरिएंट में भी मिलेगा, जो कि पेट्रोल मोड में 65 bhp की पावर और 89 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। पर जब बात करते हैं सीएनजी की, तो सीएनजी में इसकी पावर रिड्यूस होके 57 bhp की पावर और 82 न्यूटन मीटर का टॉर्क ये इंजन प्रोड्यूस करता है। अगर हम इस इंजन को 2020 में मिलने वाले s presso के इंजन से कंपेयर करते हैं तो ये इंजन एक bhp कम और 4 न्यूटन मीटर का ज्यादा टॉर्क ये इंजन प्रोड्यूस करता है compare to 1 litre K15B engine. Petrol वाली s presso में 5 स्पीड का मैनुअल और 5 स्पीड का AMT transmission देखने को मिलता है। पर वहीं पे अगर हम बात करेंगे s presso के सीएनजी वेरिएंट के बारे में, तो इस वेरिएंट में हमें सिर्फ 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेगा, AMT का ऑप्शन इसमें नहीं मिलेगा। बात करेंगे s presso CNG की माइलेज की, तो कंपनी इसमें क्लेम करती है 32.73 किलोमीटर पर केजी, यानी कि एक किलो में हमें 32.73 किलोमीटर की माइलेज s presso CNG में देखने को मिलेगी, जो कि 1.53 किलोमीटर पर केजी ज्यादा है कंपेयर टू पुराने वाले s presso CNG से। अब बात करते हैं s presso के कौन से वेरिएंट्स में आपको ये सीएनजी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो LXi और VXi इन दोनों ही वेरिएंट्स में आपको सीएनजी का ऑप्शन मिल जाएगा। और बात करेंगे LXi CNG की प्राइस की, तो इसकी ex-showroom प्राइस है 5.90 लैक्स, पाँच लाख नब्बे हजार, और VXi CNG की प्राइस है 6.10 लाख, यानी कि छह लाख दस हजार ex-showroom. S presso के पेट्रोल LXi variant की प्राइस है 4.95 लैक्स और वहीं पे पेट्रोल VXi variant की प्राइस है 5.15 लैक्स। तो अगर आपको s presso का सीएनजी वेरिएंट लेना है तो LXi हो या फिर VXi हो, दोनों ही वेरिएंट्स में आपको 95,000 एक्स्ट्रा डालने होंगे सीएनजी वेरिएंट बाय करने के लिए। और रही बात सेफ्टी की, तो s presso CNG में हमें dual airbags, ABS with EBD, rear parking sensors and seat belt reminders ऐसे सेफ्टी फीचर्स हमें स्टैंडर्ड मिल जाते हैं। तो ये थी Maruti Suzuki S Presso CNG 2022 की डिटेल इन्फॉर्मेशन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.